नमस्कार दोस्तों क्या आगा है आज चलिए हम बात करते हैं कैमरा कैसे यूज किया जाए मोबाइल फोन का कैमरा कैसे यूज किया जाए ज़्यादा तर केसे में होता है कि हम लोग फ्रेंट कैमरा को आन कर देते हैं और श्क्रीन पे अपने आपको देखते रहते हैं और जो रिकार्डिंग होती है उसको देखते रहते हैं पर बाद में जब उसको देखते हैं हम रिकार्डिंग के बाद में देखते हैं तो पता चलता है कि हम कहीं और देख रहे हैं किसी तब देखना है फ्रेंट में और हम किसी और साइड में देख रहे हैं तो चलिए आज यो है सीखा जाता है कैसे किया जाए यह चीजी कैसे रिकार्डिंग किया जाए ताकि आप सामने स्ट्रेट देख रहे हैं अब चलिए मैं बताता हूं जैसे देखे अगर मैं स्क्रीन कि तरफ देखों तो यह मेरा स्क्रीन की तरफ मैं देख रहा हूं यह देखेंगे कि यह दूसरी नट routine देख रहा है यह और यह वर दॉसरी कहंद देख रहा हैं तो यह आपकी द्थी मेरा ध्यान इसक्रीन पर नहीं कैमरे पर है इस समय अब यह देखें कैमरा जो है इस साइड में है और रिकार्डिंग के बटन जो है इधर इस साइड में यहां पर है इधर है यह है और दूसरी साइड में है तो यह हमें हमीशा ध्यान रखना है कि हमें जो है यहां पर जो कैमरा है उसकी तरफ देखना है न कि स्क्रीन की तरफ जो स्क्रीन है वहां पर नहीं देखना है हमें कैमरे की तरफ देखना है जब रिकार्डिंग हो जाए तब उसके बाद आप जो है पूरा रिकार्डिंग द कि बहुत बार किया जाता है मैंने भी बहुत बार गलतियां की है कि मैं स्क्रीन के तरब देखते हुए बोलता चला जाता हूं पर बाद में पता चलता है कि जब उसको बाद में रिकार्डिंग के बाद में देखता हूं तो पता चलता है कि वो कहीं और देख रहा हूं जब कि केमरे की तरफ देखिए जो केमरा है उसकी तरफ देखिए न कि स्क्रीन की तरफ देखिए इस्क्रीन यह है इस्क्रीन की तरफ देख मैं देख रहा हूं यह देखिए दूसरी तरफ देख रहा हूं पर अगर केमरे की तरफ देख रहा हूं तो यह सही आ रहा हूँ तो हमीशा थेख़ान राकंश रिकार्डिंग करते हैं टिउमें कैम्री रिख़ेंगेंद करके सिरीन नहीं का थेख़ेंगी हैं रेखेंगों पैर कैमने सबस्क्राइद कर दोगएं 순간 की ध्यान रखिए हमेशा रिकार्डिंग करते ही समय कैमरे का जो है उस पर ध्यान दीजिए न की स्क्रीन पर ठीक है चलिए इस ट्रिक को अप्लाई कीजिए और इस सजिशन को अप्लाई कीजिए देखिए आपका जो है वीडियो क्वालिटी कैसे बढ़ जाता है ओके झाल गप्लाई झाल झाल